नमस्कार, हैलो डॉक्टर कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। दर्शकों, हैलो डॉक्टर कार्यक्रम में हमारा आज का विषय है जन्मजात बहरापन, कारण व उपचार। दर्शकों, आपने बहुत सारे छोटे बच्चों को देखा होगा जो सुनने में असमर्थ होते हैं। जब सुन नहीं पाते बच्चे तो वो बोल भी नहीं पाते। यही कारण है कि आज हमने इस विषय को चुना है और हम बहुत सारी बातचीत इस विषय में स्टूडियो में बैठकर अपने विशेषज्ञ के साथ करने वाले हैं, जिससे कि घर बैठे हम आपको ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी दे सकें। हाँ, अगर मन में भी आपकी किसी भी तरह की कोई शंका है, कुछ आप पूछना चाहते हैं जन्मजात बहरेपन से रिलेटेड से संबंधित, तो आप फिर आप हमारे मोबाइल नंबर्स के माध्यम से अपने प्रश्नों को हम तक पहुंचा सकते हैं। हमारे विशेषज्ञ से आप सीधे बात कर सकते हैं। तो जल्दी से हमारे मोबाइल नंबर्स नोट कर लीजिए। हमारे नंबर्स हैं सात पाँच सात नौ चार दो आठ शून्य दो आठ। दूसरा नंबर है सात पाँच सात नौ चार दो आठ शून्य चार सात। नंबर्स आपने लिख लिए हैं तो मिला लीजिए। Seven five seven nine four two eight zero two eight. दूसरा नंबर है seven five seven nine four two eight zero four seven. मैं हर बार आपसे निवेदन करती हूँ कि जैसे ही आपकी बातचीत हमसे शुरू हो जाती है तो अपनी टीवी की जो आवाज़ है उसको कम कर दीजिए या फिर थोड़ी सी दूरी बनाइए। उसके बाद अगर आप प्रश्न करेंगे तो हम आपके प्रश्न को स्पष्ट रूप से सुन पाएंगे, जिससे होगा ये कि आपको अपने प्रश्न का उत्तर भी स्पष्ट रूप से मिलेगा। हम अपने यहाँ पर यूट्यूब में जो दर्शक हमें लाइव देख रहे हैं उनको भी हम कह दें कि अगर आप अपने कमेंट्स के माध्यम से कोई प्रश्न है तो आप हमें भेज सकते हैं। हम कोशिश करेंगे आपके प्रश्न को भी अपने कार्यक्रम में शामिल करने की। जन्मजात बहरापन कारण व उपचार, इस विषय में विस्तृत रूप से चर्चा करने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में हैं ई.एन.टी सर्जन वरिष्ठ विशेषज्ञ डॉ. सुमित मृग। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत स्वागत है स्टूडियो में आपका।
नमस्कार नमस्कार।
सर, जैसे कि मैंने कहा अभी बहुत सारे हमारे ऐसे बच्चे होते हैं जो जन्म से सुन नहीं पाते, जो सुन नहीं पाते वो बोल भी नहीं पाते, लेकिन हमें ये पता ही नहीं चलता कि ये बच्चा जो है सुन नहीं पा रहा है।
जी।
इससे पहले कि मैं ये बातचीत शुरू करूं, अभी हाल ही में हमने ये भी देखा था कि डब्ल्यू एच ओ ने बड़ी चिंता जाहिर की थी कि जो बधिरता है, बहरापन है, वो बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। तो उसके बारे में पहले आप बताएं।
जी। सबसे पहले मैं धन्यवाद करना चाहूँगा आपको मुझे स्टूडियो में बुलाने के लिए। देखिए, जैसा हम जानते हैं कि थर्ड ऑफ मार्च हर साल वर्ल्ड हियरिंग डे मनाया जाता है। पिछले साल डब्ल्यू एच ओ ने काफ़ी रिसर्च के बाद एक पूरी बुकलेट जारी की जो हियरिंग लॉस पूरे वर्ल्ड में कई समितियाँ बैठती हैं, कई देशों से लोग विशेषज्ञ बैठते हैं और भारत के जो आंकड़े उसमें निकल के आए वो काफ़ी चिंताजनक थे। यानी कि अगर इस हिसाब से अगर हमारे देश में सुनाई की प्रॉब्लम बढ़ती रही, जो जन्मजात से ही नहीं बट बच्चों में, बड़े वर्ग में, ओल्ड एज में अगर ये सब ये बढ़ती रही तो 2050 तक ये आंकड़े काफ़ी चिंताजनक हो जाएंगे।
बिल्कुल, कहते हैं कि चार में से एक व्यक्ति जो है सुनने में असमर्थ होने वाला है 2050 तक।
जी। 2050 में। आप अगर ये देखें तो हर साल हमारे देश में लगभग 25 से तीस हज़ार बच्चे जन्म से गूंगा बहरा पैदा होते हैं। ये खाली एक चोटी है जो हम देखते हैं। ऐसे बच्चे जो पैदा तो ठीक होते हैं बट इन्फेक्शंस यानी कि measles, mumps, rubella, viral infections, meningitis यानी कि दिमागी बुखार, और जो अस्पतालों में भर्ती रहते हैं, जिनको आईवी एंटीबायोटिक्स मिलते हैं या जिनको डायलिसिस हो जाता है या जिनका ब्लड ट्रांसफ्यूजन होता है या जिनको पीलिया बहुत ज़्यादा बिगड़ जाता है पैदा होने के बाद, ऐसे भी और कई कारण हैं जिसकी वजह से ऐसे बच्चों की तादाद इतनी ज़्यादा है कि वो आंकड़े माप पाना भी बड़ा मुश्किल है।
हम्म, हम्म।
और आप ये देखिए कि अपने जीवन भर की रोज़मर्रा की प्रैक्टिस में हम कम से कम नहीं तो सबसे ज़्यादा मरीज़ पूरे ई.एन.टी विभाग में सुनने से प्रॉब्लम में देखते हैं, असमर्थ लोगों में देखते हैं।
असमर्थ लोग, जी बिल्कुल, बिल्कुल। अच्छा डॉक्टर साहब, जैसे ये शुरुआत ही हमने की कि जन्मजात जो बधिर बच्चे पैदा होते हैं, तो उसके बारे में आप बताएं कि क्या ड्यूरिंग प्रेगनेंसी किसी तरह की हमसे गलती हो जाती है कि जो गर्भ में बच्चा जो है वो पूरी तरह से डेवलप नहीं हो पाता या हेयरिंग पर जो उनकी पावर है वो नहीं हो पाती, क्या वजह है?
देखिए, जो जन्मजात बहरापन है जिसको हम Congenital Deafness भी बोलते हैं, इसके कई कारण हैं। इसका जो प्रमुख कारण है, हमारे देश में आज भी कंसैंगुइनस मैरिजेस बहुत होती हैं, यानी कि रिश्तेदारी में शादी। आप अगर देखेंगे तो ये प्रॉब्लम ऐसा नहीं है कि खाली एक वर्ग में पाई जाती है, बट आम तौर पे ये प्रॉब्लम हमें ज़्यादा मुस्लिम पॉपुलेशन में देखने को मिलती है क्योंकि उनमें रिश्तेदारी में शादियाँ हो जाती हैं। शादी के बाद जब संभोग होता है और बच्चा जब पैदा होता है तो जो जेनेटिक म्यूटेशंस हैं, जैसे एक लड़की के परिवार से अगर जो लड़की हैं उनके और जो लड़के का परिवार है उनसे, ये म्यूटेशंस ब्लड, हाँ, जो ब्लड रिलेशन में शादियाँ होती हैं, ये जो म्यूटेशंस हैं जो कई सदियों से या कई पुश्तों से साइलेंट चल रही होती हैं, ये दो क्रोमोसोम्स, दो जीन इकट्ठे आ जाते हैं उस बच्चे में।
मतलब ब्लड रिलेशन में जो शादियां होती हैं।
उसके आने की वजह से वो जीन डोमिनेंट हो जाता है और जेनेटिक डेफनेस आपके सामने आ जाती है।
अच्छा, एक ये बहुत बड़ा कारण है।
एक ये बहुत बड़ा कारण। दूसरा, जब माँ गर्भ से होती है तब दवाइयों का सेवन। आज भी देखिए हमारे देश में 70 से 80% जो डिलीवरीज़ हैं वो मिडवाइफरी यानी कि घर पे हो जाती हैं। अर्बन डिलीवरीज़ या इंस्टीट्यूशन में डिलीवरीज़ या हॉस्पिटल में डिलीवरीज़ बहुत ही कम है। तो पूरी प्रेगनेंसी के दौरान ऐसी माताएं जो हैं वो कभी वो चेकअप के लिए नहीं जाती, बहुत कम जाती हैं। दवाइयों का सेवन करना, बुखार में ध्यान ना रखना, बुखार का बिगड़ जाना, टॉर्च इन्फेक्शंस होना, टॉक्सोप्लाज्मा इन्फेक्शंस वगैरह।
अच्छा, मैं यहाँ पर रोक रही हूँ आपको।
हाँ
क्या गर्भावस्था के दौरान ये पता लगाया जा सकता है कि बच्चे की सुनने की जो पावर है वो बढ़ नहीं रही, डेवलप नहीं हो रही?
नहीं, ऐसा कर पाना मुश्किल है, बट
क्योंकि जांच के लिए वो नहीं जा रही, जैसे अभी आपने कहा कि वो जांच के लिए नहीं जा पाती हैं तो हम उसको डायग्नोज नहीं कर पाते।
देखिए ऐसा है कि जो हम प्रेगनेंसी के दौरान कुछ टेस्ट हैं, जैसे जो जेनेटिक स्क्रीनिंग की जाती है, वो जेनेटिक स्क्रीनिंग कर सकते हैं, बट उसके लिए आपको काफ़ी एडवांस टेक्नोलॉजी की ज़रूरत पड़ती है, यानी कि काफ़ी बड़े अस्पतालों में आपको ये टेस्ट मिल सकते हैं। बट अगर आप देखें तो सुनने सुनने का जो यंत्र कॉक्लिया है वो गर्भावस्था में पूरा बन जाता है। अगर आप देखें महाभारत की हम बात करें, अभिमन्यु ने अपनी माता की कोख में ही चक्रव्यूह में अंदर जाने का रास्ता सुन लिया था, क्योंकि उसका कॉक्लिया डेवलप हो गया था। तो कॉक्लिया एक ऐसा स्ट्रक्चर है जो बच्चे के पैदा होने पे 100% डेवलप्ड होता है। ऐसा नहीं है कि वो डेवलप नहीं होता, बट येस, जैसा हमने देखा कि माँ को अगर गर्भ के दौरान कुछ इन्फेक्शंस हो गए हैं, उस इन्फेक्शन की वजह से, या कोई Congenital Deafness है, यानी कि कंसैंगुइनस मैरिजेस की वजह से, ब्लड रिलेशन में शादी की वजह से म्यूटेशन हो गई है जीन्स की, तब ऐसे बच्चे जनरली डेफ पैदा होते हैं। इनमें कई बार सिंड्रोमिक डेफनेस भी देखी जाती है, यानी कि सुनाई के अलावा किडनीज की प्रॉब्लम, हार्ट की प्रॉब्लम, तालू की प्रॉब्लम, क्लेफ्ट लिप या क्लेफ्ट पैलेट जो हम होंठ का बीच से अलग होना, कटा हुआ होना देखते हैं।
कटा हुआ होना जी।
इसके अलावा आंखों की प्रॉब्लम, तो कई कई विभिन्न प्रकार के साथ ये डेफनेस आती है। बट अच्छी चीज़ ये है कि इसको हम डायग्नोस कर सकते हैं। जो हमारा, देखिए, हम बीमारी को रोकना शायद हमारे सबके हाथ में नहीं है, बट क्या बीमारी का उपचार समय पे किया जा सकता है? तो वो बिल्कुल है, उसका उपचार किया जा सकता है।
बिल्कुल, जितने जल्दी हम जांच करवाएंगे हमें पता चलेगा तो उतना आसान हो जाता है।
तो ये अगर आप देखें कि एक national programme for prevention and control of deafness जो भारत सरकार सेंट्रल गवर्नमेंट हमारा रन कर रही है कई सालों से, जिसमें आप ये मान लीजिए अभी 317 डिस्ट्रिक्ट्स पूरे इंडिया में वहाँ पे एक स्क्रीनिंग टेस्ट जिसको हम बोलते हैं ओटोअकूस्टिक एमिशंस, यानी कि एक सिंपल जांच बच्चे के पैदा होने पे फर्स्ट डे ही एक प्रोब द्वारा जो कान में लगाया जाता है और उससे एक ऑडियोलॉजिस्ट, या अब हम जो प्रोग्राम कर रहे हैं कि इसको ट्रेनिंग हम नर्स लेवल पे दे रहे हैं या मिडवाइफरी के लेवल पे दे रहे हैं या आंगनबाड़ी वर्कर को भी हम आ, कोशिश कर रहे हैं कि उनको हम ट्रेन ये कर सकें, जो ये जांच करके आपको बता सकते हैं कि ये बच्चा जन्म से सुन रहा है या ये सुन नहीं पाएगा।
अच्छा सर, ये बताइए कि माता-पिता क्या क्या दायित्व बन जाता है, क्या वो ध्यान रखें कि हमें जितनी जल्दी हो ये पता चल सके कि हाँ हमारे बच्चे में सुनने में जो सुनने की पावर है वो नहीं है, कैसे पता चलेगा?
देखिए, सबसे पहले तो मैं सब पेरेंट्स को एक ही चीज़ बोलूँगा कि अगर आपके घर में कोई नवजात बच्चा है या आपके पड़ोस में कोई नवजात बच्चा है तो सबसे पहले आप जांच करिए कि क्या ये बच्चे के पैदा होने के बाद उसकी ओटोअकूस्टिक एमिशन टेस्ट हुआ है या नहीं हुआ है। सपोज़ करिए आप किसी ज़िले में हैं या गांव में हैं जहाँ पे ये जांच उपलब्ध नहीं है, तो निराश मत होइए। जैसे आप देखें, एक बच्चा जो पैदा होता है और पहले ही दिन से माता पिता, दादा दादी, रिश्तेदार सब बच्चे से बात करने लग जाते हैं।
हर इंसान बच्चे से बात करने की कोशिश करता है बट बच्चा जवाब नहीं देता है। पर जैसे बच्चा सो रहा है और घर में कोई कांच का टुकड़ा टूट गया या किसी ने घंटी मारी या फ़ोन की घंटी बजी, तो आप देखिए बच्चा चौंक के उठता है कि नहीं उठता है। पहला लक्षण किसी बच्चे के कि वो बहरा हो सकता है कि घर में इतना शोर होने के बावजूद बच्चा गहरी नींद सोता रहता है।
अच्छा, ये भी बताइए ना कि सुनने का जो पावर है वो कब, कितने महीने से या कितने दिनों के बाद शुरू हो जाता है बच्चे में?
जैसा मैंने आपको बोला, कॉकलिया तो एट बर्थ 100% डेवलप होता है।
हम्म, हम्म।
जैसे ही बच्चा पैदा होता है बच्चे को 100% हियरिंग नॉर्मल होती है, क्योंकि वो तो इन जो जो माँ के गर्भ में कॉकलिया की पूरी फॉर्मेशन हो जाती है।
अच्छा, सुनाई देता है उसको,
एट बर्थ बच्चा बिल्कुल, अगर किसी का कॉकलिया ठीक काम कर रहा है और जो नसें हैं वो कॉकलिया से ब्रेन तक सही जा रही हैं तो वो बच्चा बिल्कुल सही सुनेगा। और अगर माँ ये रियलाइज़ करती है, सपोज करिए पहले दो महीने तो काफ़ी मुश्किल समय रहता है माँ के लिए भी, बट अगर माँ ये रियलाइज़ करती है बच्चे को नहलाते वक्त वो झुंझुने से खेल रही है और बच्चा उस आवाज़ की तरफ आकर्षित नहीं हो रहा है, या कहीं पीछे शोर होने से वो मुड़ के नहीं देख रहा है, या वो स्टार्टल रिस्पॉन्स यानी कि सोशल स्माइल भी नहीं दे रहा है, इसका मतलब कहीं ना कहीं कुछ समस्या है। तो ऐसे बच्चे की जांच होनी चाहिए।
हम्म, हम्म।
आप ये देखिए कि डब्ल्यू एच ओ और national programme for prevention and control of deafness में एक हम लोगों ने एक प्रोग्राम बनाया है, एक फ्लो चार्ट बनाया है, जिसमें वन मंथ, थ्री मंथ और सिक्स मंथ्स, यानी कि एक महीना, तीन महीना और छः महीने का एक प्लानिंग है। यानी कि किसी भी बच्चे को अगर सुनाई में दिक्कत है तो एक महीने में उसकी जांच होनी चाहिए, तीन महीने में उसका डायग्नोसिस हो जाना चाहिए कि बच्चा जन्म से बहरा है, पूर्ण रूप से बहरा है या 40-50% हियरिंग लॉस है। और अगर ये स्थापित हो जाता है, जिसमें ओटोएकूस्टिक एमिशन के बाद एक brain stem evoked response audiometer यानी कि बेरा की जांच होती है। ये जांच ई एन टी क्लिनिक पे होती है, जो एक ऑडियोलॉजिस्ट करता है, जो एक ट्रेंड ऑडियोलॉजिस्ट करता है। और छः महीने पे हमें पूर्ण रूप से ये पता लग जाना चाहिए कि ये बच्चे को सुनाई की समस्या कितनी रहेगी। उसके बाद आप इंटरवेंशन करके, यानी कि आप प्लानिंग करके या तो बच्चे को हियरिंग एड फिट कराएं या आप जो पूर्ण रूप से बहरे हैं उनका कॉकलियर इम्प्लांट हो जाना चाहिए।
जैसे ये बताइए, जैसे हॉस्पिटल में जो बच्चे जन्म लेते हैं उनकी तो जांच हो जाती होगी हॉस्पिटल में, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो हॉस्पिटल में नहीं, घर पे ही पैदा हो जाते हैं, तो जब वो वैक्सीनेशन के लिए जाते हैं क्या उस समय जांच की जाती है बच्चे की?
जी। देखिए, ये आपने बहुत महत्वपूर्ण सवाल उठाया है। जैसा कि मैं आपको बताऊं, मैं एग्जीक्यूटिव कमेटी मेंबर हूं cochlear implant group of India. ये हमारी एक नेशनल बॉडी है जो कॉकलियर इम्प्लांट को पूरे देश में रन करती है। हम पिछले कुछ महीनों से सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ, केंद्र सरकार के साथ ये बात कर रहे हैं कि ओटोएकूस्टिक एमिशन यानी कि स्क्रीनिंग टेस्ट को इम्यूनाइजेशन के साथ सिंक कर दिया जाए।
बिल्कुल, बहुत ज़रूरी है ये।
ये अगर हमें इस बीमारी को जड़ से ट्रीट करना है, देखिए आज पूरे देश में जो इसका इलाज है वो सरकार प्रोवाइड कर रही है, बट इलाज खाली काफ़ी नहीं है, क्योंकि ऐसे बच्चे जो हमारे पास ऑपरेशन के लिए आते हैं वो चार और पाँच साल के होते हैं, जबकि इसका इलाज ग्यारह महीने पे हो जाना चाहिए। अब तो नौ महीने भी इसकी एज रीडिफाइंड हो गई है। तो अगर हमें इस बीमारी को जड़ से ट्रीट करना है या उसका हमें पूर्ण रूप से एक अच्छा सोल्यूशन देना है तो इसको आपको पैदा होते ही डिटेक्ट करना पड़ेगा। और इसका एक ही इलाज है, क्योंकि आज हमारे देश का जो टीकाकरण प्रोग्राम है, मैं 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 ये कहूँगा कि पूरी दुनिया में सबसे बेहतरीन है। आप ये देखिए, बच्चों में ही नहीं, कोविड में भी हमारे देश ने जो टीकाकरण की अभियान चलाया, जो मोदी जी ने चलाया, वो पूरे वर्ल्ड में मतलब प्रशंसनीय है।
बिल्कुल, बिल्कुल,
अगर हम ये ओटोकोस्टिक एमिशन यानी कि बर्थ स्क्रीनिंग प्रोग्राम को इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम के साथ जोड़ देते हैं तो एक सिंपल नर्स भी उस कार्ड में देख सकती है कि ये बच्चे की जांच पैदा न होने पे हुई है या नहीं हुई है।
बिल्कुल, बिल्कुल। जब हम वैक्सीनेशन के लिए बच्चे को लेके जाते हैं, टीकाकरण के लिए लेके जाते हैं, तो वज़न नापा जाता है, हेड कितना बढ़ रहा है ये नापा जाता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन कुछ अहम चीज़ें हैं जो छूट जाती हैं, जिसमें कि कानों की जांच होना बहुत ज़रूरी है।
जी।
जितने जल्दी, जैसे कि आप कह रहे हैं कि जितने जल्दी हम जांच करेंगे, जितना जल्दी हमें ये पता चलेगा कि बच्चा सुनने में असमर्थ है, तो उतने ही जल्दी, अभी आपने कहा कि पाँच साल से पहले पहले इसका इलाज होना ज़रूरी हो जाता है।
देखिए, आमतौर पे हमारे देश में जितने बच्चे घर पे पैदा होते हैं जिनका टेस्ट नहीं हो पाता, तो घर में जब वो थोड़ा सा बड़े होते हैं तो दादा दादी नाना नानी सारे रिश्तेदार बोलते हैं। जब बच्चा नहीं बोलता तो माँ बाप को थोड़ा सा शक होता है कि हमारा बच्चा बोल क्यों नहीं रहा, जबकि हमारे घर में बाकी बच्चे हैं जो एक साल पे मामा या पापा या कुछ कुछ वर्ड्स बैबल करना स्टार्ट कर रहे हैं, तब उनको ये शक होता है क्या ये बच्चे की सुनाई अफेक्टेड है।
बोल।
तो हमारा जो मकसद है ये इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम के साथ सिंक करने का, वो ये है कि अगर एक बच्चा छः महीने पे डायग्नोज हो जाता है कि बच्चे को पूर्ण रूप से सुनाई नहीं दे रहा है, तो इसमें एक सर्जरी जिसको हम कॉक्लियर इम्प्लांट सर्जरी बोलते हैं, हम इसके बारे में विस्तार से बात करेंगे, वो की जा सकती है।
हम्म हम्म बिल्कुल।
और इसके उपचार से बच्चा नॉर्मल हो सकता है, स्कूल जा सकता है, बाकी बच्चों की तरह जीवन अपना व्यतीत ये कर सकता है।
बिल्कुल, जब मतलब जितनी जल्दी हम कर सके उतना अच्छा हो जाएगा और बच्चा भी कंफर्टेबल हो जाएगा, बोलना सीख जाएगा।
हाँ,
क्योंकि ज़्यादातर पेरेंट्स ऐसा करते हैं, जब बच्चा बोलता नहीं है, डेढ़ दो साल में जब थोड़ा बहुत बोलना चाहिए उसे बोलते नहीं, तो हमारे यहाँ बहुत सारे मिथ्स भी हैं, इसको बच्चे को ये खिला दो, ये चटा दो, वो कर दो, लेकिन वो डॉक्टर के पास नहीं जाएंगे और उनको ये लगता है कि हमारे बच्चे के टंग में या बोलने की जो स्पीच है उसमें प्रॉब्लम है, ना कि कान में।
ये खिल ना कि कान। बिल्कुल सही कहा आपने। देखिए, बहुत बार घर में जो बुजुर्ग होते हैं, जो बड़े होते हैं, वो हमेशा ही कहते हैं कि तुम्हारे पापा भी लेट बोले थे, कोई बात नहीं बोल लेगा। नीम हकीम, झाड़ फूक, इन सब में पेरेंट्स बहुत समय वे, वेस्ट करते हैं, क्योंकि वो कभी इस चीज़ की जांच ही नहीं कराते कि मेरा बच्चा बोल क्यों नहीं रहा। वो उनको ये समझना चाहिए कि जब बच्चा सुन नहीं पा रहा तो वो बच्चा बोलेगा कैसे, और जब तक उसकी सुनाई का उपचार नहीं होगा वो बच्चा स्पीच नहीं कर पाएगा। और जैसा आप देखें, हर बच्चा एक साल के आसपास वो चलना शुरू करता है और दो साल पे ठीक बोलता है। जनरली लड़कियां बहुत फास्ट लैंग्वेज पिकअप करती हैं, लड़के थोड़ा स्लो करते हैं, बट सब लोग बोलना स्टार्ट कर देते हैं लगभग एक सवा साल डेढ़ साल तक।
जी।
तो अगर इसमें हमें कुछ देरी लगती है तो समय ना वेस्ट करें, अपने आप नज़दीक के ई.एन.टी स्पेशलिस्ट और आपके यहाँ जो ऑडियोलॉजिस्ट है जो कानों की जांच करता है उनसे मिलें और सिंपल एक ओटोकूस्टिक एमिशन ओई टेस्ट और बेरा कराएं। और बेरा के बाद अगर आपको लगता है कि आपका बच्चा की हेयरिंग लॉस लगभग 90 परसेंट तक है तो उसका इलाज तुरंत कराएं, क्योंकि ये जो ऑपरेशन है ये ऑपरेशन पाँच साल की उम्र तक भी किया जा सकता है। ऐसा नहीं है कि नहीं किया जा सकता, बट जितना आप लेट करेंगे ऑपरेशन उतना इसका सक्सेस रेट कम रहेगा।
हम्म हम्म। बिल्कुल। यहाँ पर हम अपने दर्शकों को बता दें, इस वक्त आप देख रहे हैं हेलो डॉक्टर कार्यक्रम और हेलो डॉक्टर कार्यक्रम में आज हमने जो विषय लिया है वो है जन्मजात बहरापन, कारण व उपचार। इस विषय से संबंधित अगर किसी भी तरह की कोई भी जिज्ञासा आपके मन में है तो आप हमारे मोबाइल नंबर्स के माध्यम से अपने प्रश्नों को हमारे विशेषज्ञ तक पहुंचा सकते हैं। हमारे जो मोबाइल नंबर्स हैं वो हम लगातार आपको टीवी स्क्रीन पर फ्लैश फ्लैश कर रहे हैं, तो आप हमें जल्दी से जल्दी अपने प्रश्नों के माध्यम से हमसे आप जुड़ सकते हैं। सर, जैसे अभी आपने कहा कि पाँच साल तक के बच्चों का इलाज होना बहुत ज़रूरी हो जाता है और आसान भी होता है, क्योंकि उसके बाद जो है सक्सेस रेट थोड़ा कम हो जाता है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि चार साल तक तो माँ बाप ये इंतज़ार करते रहते हैं कि अभी नहीं बोला तो चार साल तक तो बोल ही जाएगा। जैसे अभी आपने कहा कि इसके पिताजी भी जो है लेट बोले थे, तो चार साल तक वेट करते।
जी
क्या पाँच साल के बाद अगर हम ये डायग्नोज करते हैं कि हाँ बच्चे को कान में प्रॉब्लम है, तो उसके बाद क्या ये सर्जरी पॉसिबल नहीं है?
देखिए, जैसा मैंने बताया कि आ, सही माने तो ये सर्जरी 9 से 11 महीने में हो जानी चाहिए, क्योंकि जितनी जल्दी आपको पता चले।
जितने जल्दी पता चले, जितनी जल्दी हो सके, बिल्कुल।
और नाइन मंथ्स, नौ महीने अब बिल्कुल लेटेस्ट हमारे एक गाइडलाइंस हैं जो यूएसएफडीए ने रिलीज़ किए हैं, जिसको हम भी फॉलो करते हैं कि नौ महीने में ये बच्चे की कॉक्लियर इम्प्लांट सर्जरी, ये एक कान की सर्जरी है जिसमें कॉक्लियर इम्प्लांट में दो भाग होते हैं। एक पार्ट सर्जरी कान की सर्जरी द्वारा लगाया जाता है। ये ब्रेन सर्जरी नहीं है। बहुत लोग इसको लेके भी मिथ में रहते हैं और एक गलत चीज़ को प्रमोट करते हैं कि ये एक ब्रेन सर्जरी है और इससे बच्चे को शॉक लग सकता है, तो ऐसा कुछ नहीं है।
बिल्कुल। और डॉक्टर साहब, बहुत सारे लोग तो जब उनको सर्जरी की बात पता चलती है कि बच्चे की सर्जरी होनी है तो उसी चीज़ को सुन के ही वो हट जाते हैं, नहीं थोड़े दिन बाद हो सकता है ये अपने आप बोले, थेरेपीज पे चले जाते हैं, स्पीच थेरेपी पे चले जाएंगे वो, इससे कि वो सर्जरी करवाना नहीं उचित समझते।
थेरेपीज पे चले जाता है। बिल्कुल। तो अगर किसी बच्चे को 90 परसेंट से ज़्यादा हियरिंग लॉस है और फैमिली के बाद फैमिली के पास कॉक्लियर इम्प्लांट सर्जरी कराने का पैसा है, क्योंकि ये सर्जरी महंगी सर्जरी है, ये सस्ती सर्जरी नहीं है। ऑल्दो अब ये केंद्र सरकार द्वारा और राष्ट्र राज्य सरकार द्वारा भी उपलब्ध है, बट फिर भी वेटिंग लिस्ट काफ़ी ज़्यादा है और अगर वो ये डायग्नोस कर पाते हैं तो इसकी सर्जरी ये तुरंत करा लेनी चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि पेरेंट्स के पास पैसे नहीं होते हैं, वो पैसा इकट्ठा नहीं कर पाते, वो किसी केंद्र और राज्य सरकार के में भी वेटिंग लाइन बहुत ज़्यादा होती है। तो ऐसे में पेरेंट्स को मैं कहूँगा कि आप बच्चे को एटलीस्ट हियरिंग एड लगाएं। कुछ साउंड अंदर कान में जानी बहुत ज़रूरी है, जिससे कान की नसें जो सुनाई पाँच परसेंट या दस परसेंट भी बची है उसको भी स्टिमुलेट करना बहुत ज़रूरी है। अगर एक बच्चा जो नाइन मंथ्स पे डायग्नोस हो गया है और पेरेंट्स अभी उसका इलाज नहीं करा पा रहे आर्थिक व्यवस्था की वजह से, तो वो एटलीस्ट बच्चे को दोनों कानों में सुनाई की मशीन डालें, उसकी रेगुलर स्पीच थेरेपी कराएं। और अगर ऐसा बच्चा रेगुलर स्पीच थेरेपी कर रहा है तो ये ऑपरेशन दो साल, तीन साल, चार साल पे भी किया जा सकता है। हालांकि मैं आपको बताऊं, इसके जो सबसे अच्छे रिजल्ट्स हैं, अच्छे रिजल्ट्स मतलब बच्चा पूर्ण रूप से सुनेगा और आपकी और मेरी तरह बात करेगा अगर ये सर्जरी नौ महीने, ग्यारह महीने या maximum up till two years तक हो जाती है। दो साल तक बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट हैं। और उसके बाद जैसा मैंने कहा कि स्पीच में फ्रेजेस, वर्ड्स, सेंटेंसेस में और स्पीच क्लैरिटी में कमी आने स्टार्ट हो जाती है। ऐसा नहीं है कि हाँ
अच्छा डॉक्टर साहब, जैसे अभी आपने कहा कि महंगी है ये जो सर्जरी है, महंगी, कितनी महंगी है?
जी देखिए, आज आ, हमारे देश में ये सर्जरी जो प्राइवेट प्रोग्राम है, प्राइवेट हॉस्पिटल्स में लगभग आठ लाख के आसपास सर्जरी है, जिसमें कॉस्ट ऑफ इम्प्लांट है, कॉस्ट ऑफ सर्जरी है और इसका जो सबसे महत्वपूर्ण पार्ट है वो है एवीटी थेरेपी, यानी कि ऑडिटरी वर्बल थेरेपी। मैं थोड़ा बहुत अपने श्रोताओं को ये बताना चाहूँगा कि एक स्पीच थेरेपिस्ट अलग होता है और एक ऑडिटरी वर्बल थेरेपिस्ट जो गूंगेपन बहरेपन के बच्चों का पोस्ट कॉक्लियर इम्प्लांट ट्रीटमेंट देता है वो अलग होता है। स्पीच थेरेपी आपने देखा होगा, ज़बान का तुतलाना, डिलेड स्पीच होना, स्टैमरिंग करना या स्टटरिंग करना या शब्द शब्दों का आकार साफ नहीं है, उनके लिए होती है।
उनके लिए होती है, बिल्कुल
पर जो बच्चे जन्म से गूंगे बहरे हैं, पोस्ट कॉक्लियर इम्प्लांट उनकी ऑडिटरी वर्बल थेरेपी होती है और जो लगभग एक साल तक चलती है और जिसमें कुछ मैपिंग सेशंस होते हैं, जो प्रोग्रामिंग होती है प्रोसेसर की, वो दो साल तक चलती है।
जी।
अगर ये थेरेपी बच्चे को नहीं मिले तो ऑपरेशन का कोई फायदा नहीं है।
अच्छा
ये ऑपरेशन बिल्कुल वेस्ट है।
डॉक्टर साहब, ये भी बताएं ना, जैसे गरीब लोग हैं, कान में दिक्कत है, छोटा बच्चा है, उन्हें पता चल गया है कि हाँ कान में दिक्कत है, वो क्या करें? आठ लाख कहाँ से जुटाएं?
देखिए, जैसा मैंने बताया कि आ, मैं एक संस्था के साथ मैं जुड़ा हुआ हूँ जिसमें हम गरीब बच्चों की हेल्प करते हैं, जिसमें हम जो ये कॉक्लियर इम्प्लांट की सर्जरी का खर्चा लगभग आठ लाख रुपए है, वो हम डेढ़ लाख रुपए में करके दे रहे हैं।
डॉक्टर साहब बातचीत जारी रखेंगे, कॉलर हैं जो जुड़ चुके हैं।
जी
हेलो, हेलो
हेलो।
जी नमस्कार, नाम बता दीजिए अपना।
हाँ, नाम मेरा गौरी शंकर है।
जी, किस जगह से फ़ोन किया आपने?
बच्चा सुनाई सब देता है, उसको बोली नहीं आती।
कितने साल का बच्चा है?
पाँच साल का है साहब।
जी डॉक्टर साहब।
देखिए, आपके बच्चे की उम्र पाँच साल है, क्या आपने इसकी सुनाई की जांच कराई है कभी?
हाँ साहब।
आ, बच्चे की सुनाई में
अब मैं मैं अपना हेलो मैं मेरा हाँ, मेरा पोता है ना।
जी जी बोलिए, हम सुन रहे हैं। जी जी।
मेरा पोता है ना।
हाँ जी।
वो रहता है जयपुर में रहता हूँ गाँव में।
जी, गांव में रहता है।
हाँ सुन रहे हैं हाँ वो सुन रहे आप आपका सुनाई देता है मुझे। पाँच साल का है साहब वो।
पाँच साल का है, सुनाई नहीं देता है।
हाँ सुनाई नहीं सुनाई देता है।
देखिए सबसे
जी जी।
सुनाई देता है।
हेलो सुनाई देता है उसको।
अच्छा, सुनाई देता है, बोल नहीं पाता है।
बोल नहीं पाता साहब।
क्या आपने बच्चे की सुनाई की जांच कराई है?
हाँ कराई थी।
तो आ,
कराई थी मैं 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 ये फ़ोन मेरे मेरे लड़का को फ़ोन बोलता हूँ वो जयपुर में उससे बात कराता हूँ आपकी। दो मिनट बाद में फ़ोन करेगा आपको वो।
थोड़ी आवाज साफ नहीं है,
मैं रहता हूँ गाँव में वो रहता है जयपुर में अभी फ़ोन नंबर देख के मैं आपका टीवी देख के मैं, मैंने आपको फ़ोन किया है।
अच्छा, हमारा फ़ोन नंबर इन्होंने गांव में अपने बेटे को दिया है, वो फ़ोन करेंगे बोल रहे हैं, लेकिन आप फिर भी इनको बता दीजिए, सुन तो पा रहा है बच्चा बोल रहे हैं ये।
गांव में दे दे, वो फोन करें। देखिए देखिए अक्सर तौर पे अगर आप घर पे हैं और आप टेस्ट नहीं कर सकते, तो जैसे मैं आपसे बात कर रहा हूं और अगर आपके पीछे से कोई आपको आवाज़ लगाएगा तो आप होंठ नहीं पढ़ पाएंगे, तो आप इंसान को देख नहीं पा रहे।
हम्म हम्म।
तो अगर कोई क्लैप करने पे, ताली बजाने पे या किसी सामान के गिरने पे या घर में आवाज़ होने पे बच्चा उस तरफ ध्यान दे रहा है, इसका मतलब बच्चे की सुनाई है।
अच्छा। हम्म हम्म।
बच्चों में अक्सर क्या होता है कि अगर 20-30 परसेंट या 40 परसेंट भी लॉस है तो भी स्पीच कई बार डेवलप नहीं हो पाती, क्योंकि एक बच्चे में 30-40 परसेंट लॉस भी डिलेड स्पीच का कारण हो सकता है।
अच्छा, सुनने में अगर परसेंटेज के हिसाब से कमी है।
सुन जी जी हो सकता है कि बच्चे को पूर्ण रूप से लॉस नहीं हो, बट खाली 40 परसेंट लॉस हो।
अच्छा। हम्म हम्म।
हो सकता है बच्चे के कान में मैल हो बहुत ज़्यादा, या कान की हड्डी गल रही हो, या पर्दे के पीछे खूब सारा पानी जमा हो, क्योंकि बच्चों में कई बार एडेनॉइड हाइपरट्रोफी भी बहुत रहती है, तो उसमें भी बच्चे की स्पीच डिले होती है।
हम्म हम्म।
तो पहला जो हमें काम करना है कि बच्चे का ओटोअकूस्टिक टेस्ट कराना है, बच्चे का बेरा कराना है। अगर ये दो जांचें आपकी बिल्कुल नॉर्मल हैं, इसका मतलब आपके बच्चे की सुनने की शक्ति बिल्कुल ठीक है। उसके बाद आप लोकल फैक्टर्स देखिए, कान के पर्दे में कोई सुराख तो नहीं है, कान के पर्दे के पीछे पानी तो नहीं है, कोई हड्डी तो नहीं गल रही, उसका इलाज ऑपरेशन द्वारा या दवाई द्वारा किया जा सकता है। अगर ये सब चेक करने के बाद भी बच्चे की स्पीच डेवलप नहीं हो रही है तो कई बार टंग टाई यानी कि जबान के नीचे तातवा होता है, उसकी उसकी पर उसकी वजह से स्पीच क्लैरिटी में इशू होता है, ऐसा नहीं होता कि बच्चा बोलेगा नहीं।
जी। बिल्कुल ही ना बोले, बिल्कुल ही ना बोले, ऐसा नहीं होता है, लेकिन हाँ क्लियर बच्चा नहीं बोल पाता है।
जी हाँ हाँ, अगर ये सब कुछ आपने एक्सक्लूड कर लिया है, ये सब कुछ नहीं है और फिर भी बच्चा नहीं बोल रहा है, तो इसका मतलब बच्चे के ब्रेन में कुछ इशू हो सकता है। यानी कि जो बच्चे का स्पीच सेंटर है ब्रेन में, वहाँ पे या तो बच्चे को कुछ ऑक्सीजन की कमी से आईसीयू में या हॉस्पिटल के एडमिशन के दौरान या कोई बुखार की वजह से कुछ ब्रेन में जो स्पीच सेंटर है वहाँ पे कोई दिक्कत है, तो फिर आप एक न्यूरोलॉजिस्ट को दिखाएं कि मेरे बच्चे की सुनाई ठीक है, ज़बान भी ठीक है, पर उसके बावजूद उसकी स्पीच डेवलप नहीं हो रही है, तो उसमें neurologist will be the right doctor for him, उनके लिए सही डॉक्टर होंगे।
अच्छा सर, अच्छा ये बताइए, जैसे कॉकलियर इम्प्लांट की हम बात कर रहे हैं, अभी आपने कहा तो बहुत महंगी तो है ये सर्जरी, लेकिन जैसे अभी गरीबों की हम बात कर रहे थे, तो अभी क्या आयुष्मान में बहुत सारे हमारे जो दर्शक हैं वो ये सोच रहे होंगे कि हम तो आयुष्मान कार्ड धारक हैं, क्या उसके माध्यम से हो सकता है?
जी। जी। हम्म। देखिए, अभी हाल ही में लगभग एक सप्ताह पहले अखबार में हमने ये पढ़ा था, आयुष्मान भारत की जो स्कीम है जो केंद्र सरकार ने स्टार्ट की और बहुत सारे हॉस्पिटल्स अब आयुष्मान भारत के अंडर आते हैं और मुझे पता है UTTARAKHAND में भी कुछ हॉस्पिटल्स हैं, तो कॉकलियर इम्प्लांट उसमें इंक्लूड कर दिया गया है।
अच्छा।
इसके अलावा एक एडिप स्कीम है, ये मिनिस्ट्री ऑफ सोशल एम्पावरमेंट और जस्टिस की स्कीम है जो ऑल ओवर इंडिया में कॉकलियर इम्प्लांट प्रोवाइड करती है, बट इसके सेंटर्स हैं जो खाली एडिप स्कीम के लिए अप्रूव्ड हैं और बाकी कुछ जगह भी सरकारी अस्पताल में भी कॉकलियर इम्प्लांट अब किया जाता है।
अच्छा डॉक्टर साहब, आप तो बहुत सारी सर्जरियां करते हैं, कोई ऐसा नंबर आपके पास है जिन नंबरों पे हमारे जो गरीब दर्शक हैं जिनके बच्चों के कान में प्रॉब्लम है, कोई मतलब एक सोशल वर्क की तरह भी करते हैं क्या आप लोग काम?
जी। जी, जैसा मैंने आपको बताया है कि हम कई सालों से बहुत सारी एनजीओ से जुड़े रहते हैं, गरीब बच्चों की हम हेल्प करते हैं।
हम्म।
इनफैक्ट देहरादून यस, हाँ,
कोई नंबर है तो बता दीजिए, मैं रिपीट कर देती हूँ जिससे कि हमारे जो दर्शक हैं वो उस नंबर पे कॉल कर सकें।
आ, किसी भी दर्शक, किसी भी पेरेंट को अगर दिक्कत है तो वो double nine five three
Double nine five three two seven one seven two nine ये नंबर है।
two seven one seven two nine.
इस नंबर के माध्यम से हमारे वो दर्शक जिनके बच्चों के कान में दिक्कत है लेकिन पैसे की कमी की वजह से आप डॉक्टर को नहीं दिखा पा रहे हैं, तो आप इन नंबरों पर कॉल कीजिए, संपर्क कीजिए, हो सकता है मुफ्त में आपके बच्चे के कान का जो इलाज है वो हो सके। क्यों डॉक्टर साहब, सही कहा मैंने?
बिल्कुल ठीक, मैं एक बार नंबर रिपीट कर देता हूँ, double nine five three two seven one seven two nine.
जी।
जैसा कि मैंने बताया कि इस इसमें पंद्रह मई को मैं देहरादून में एक कैंप कर रहा हूँ और इस नंबर पे जो भी माता पिता उनके बच्चे हैं आसपास के दूर दराज के गांव में, UTTARAKHAND में, कहीं भी हरिद्वार कोटद्वार में हैं, वो मुझे आके मुफ्त कंसल्टेशन ये कर सकते हैं। इसमें इस बच्चे का कान, हाँ, उसमें हम आ, कोई कंसल्टेशन चार्जेस नहीं लेंगे, ये बिल्कुल निःशुल्क की जाएगी।
बिल्कुल, बच्चे का कान आप पहले तो जांच करवा सकते हैं। जी। हम्म।
और एक स्कीम के ज़रिए अगर वो फैमिली, वो पेरेंट्स के पास पैसा नहीं है तो हम बच्चों की मदद कर रहे हैं।
क्या बीपीएल परिवारों के लिए कर, कर पाएंगे आप ये?
देखिए, आप ये मान के चलिए कि जो ऑपरेशन का खर्चा लगभग प्राइवेट हॉस्पिटल में आठ लाख रुपए का आता है।
हम्म, हम्म।
यही पूरा खर्च, जिसमें ऑपरेशन का खर्च, कॉकलियर इम्प्लांट का खर्च और थेरेपी का खर्च, वही हम लगभग डेढ़ लाख रुपए में करके दे रहे हैं।
पूरा खर्च। जी। हम्म, हम्म। अच्छा,
जी, और इससे जो गरीब परिवार के बच्चे हैं जो इसका फ़ायदा उठाना चाहते हैं वो बिल्कुल उठाएँ, बट इसमें सिर्फ एक ही चीज़ है कि बच्चे की उम्र तीन साल से कम होनी चाहिए।
कम होना चाहिए। अच्छा, चलने से पहले क्या सलाह देंगे? आजकल छोटे बच्चे ही नहीं, बड़े लोगों के कान में भी बड़ी दिक्कत है, सुनाई अच्छा देता है लेकिन धीरे-धीरे उनकी जो सुनने की शक्ति वो कम हो जाती है, क्या सलाह देना चाहेंगे?
देखिए, आप और मैं भी स्टूडियो में बैठे हैं और बहुत सारे कैमरामैन हेडफोन्स लगा के बैठे हैं, जो इनका रोज़ी मर्रा है, ये इनका ये पेशा है। आजकल आप देखिए पिछले दो साल में कोविड टाइम में हर इंसान ऑनलाइन क्लासेस कर रहा है, हेडफोन्स घर में ज़रूरत से ज़्यादा दस दस घंटे बारह बारह घंटे और लाउड म्यूज़िक, ध्वनि प्रदूषण। आपके सेंटर के बाहर ही मैं जब यहाँ पहुँचा तो इतना ट्रैफिक और इतना जाम और इतना नॉइज़ है कि अगर कोई जो पुलिस वाला वहाँ दस घंटे की ड्यूटी कर रहा है उसकी सुनाई की जांच होनी चाहिए।
हम्म, हम्म। अच्छा,
तो ध्वनि प्रदूषण, ठीक से सोना नहीं, सिगरेट शराब का सेवन, बहुत ज़्यादा हेडफोन्स, पेन किलर्स, जो लोग बहुत ज़्यादा पेन किलर्स खाते हैं, इन सब चीज़ों से आपके कॉकलिया में कुछ सेंसिटिव हेयर सेल्स होते हैं जो डैमेज हो जाते हैं और उसके डैमेज की वजह से आपकी सुनाई की शक्ति कम हो जाती है।
बहुत ज़्यादा एयरफोन, हेडफोन का इस्तेमाल करना, बिल्कुल। अच्छा,
मैं अपने श्रोता को एक चीज़ और बता दूं कि कॉकलियर इम्प्लांट सिर्फ जन्म से गूंगे बहरे बच्चों के लिए ही नहीं, उन बच्चों के लिए, उन बड़े बच्चों के लिए या बुजुर्ग आयु के लोगों के लिए भी है जो अपनी सुनाई इतनी खो चुके हैं कि उनको कोई हियरिंग एड काम नहीं दे रहा है।
बिल्कुल डॉक्टर साहब, आप स्टूडियो में आए, बातचीत अभी भी बहुत सारी हमारे भी मन में है, बहुत सारे दर्शक चाह रहे, चाह रहे होंगे कि और भी हम बातें करें, लेकिन समय सीमा में बंधे हैं तो आज की चर्चा को हमें यहीं पर विराम देना होगा। स्टूडियो में आने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद, धन्यवाद।
दर्शकों, हमें उम्मीद है आज हमने बहरेपन कारण व उपचार विषय पर जितनी भी बातचीत की है, ये बातचीत आपको ज़रूर पसंद आई होगी। आपको हमारी ये बातचीत कैसी लगी, फीडबैक अगर आप हमें देना चाहें तो दूरदर्शन उत्तराखंड के पते पर आप लिखकर भेज सकते हैं। अगले अंक में एक नए विषय के साथ हम फिर से उपस्थित होंगे। तब तक के लिए हेलो डॉक्टर की समस्त टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।